दोस्तों कुंडली भागी सीरियल तो आप देख रहे होंगे फिर तो आप अच्छे से जानते होंगे शरलीन के बारे में जो हैं तो रिशव की वाइफ पर करण को पाने के लिए हतकंडे अपनाती रहती हैं उसी शरलीन का केरदार डिभा रही है अबनेतरी रूही चतरवेदी जो अपने इस केरदार के साथ एक घरी लुनाम बन गई है साथी टीवी की मशूर अबनेतरी भी लेकिन दोस्तों क्या आप जाते हैं कि आज अगर रूही चतरवेदी इस मुकाम को हासल कर पाई हैं तो इसके पीछे इनकी कड़ी मेहनत रही है पर बावजूद इसके ये अबनेतरी अपनी सफलता का क्रेडिट किसी और को देती है जिन्हें ये अपना इंस्पिरेशन मानती है साथ ही कहती हैं कि आज जहां हैं उनी की बदौलत है तो आखर कर कौन से हैं वो शक्स जो बने हैं इनकी इंस्पिरेशन जन्हें ये अपनी सफलता का क्रेडिट देती है अगर आप भी जाना चाते हैं तो बस बने रहें वीडियो के अन तक साथ ही इनके लिए वीडियो को लाइक करना ना भूले कुंडली भागे सीरिल में शरलीन का नकारात्म के दाड़ भाकर मशूर हुई एक्टरस रूही चतुरवेदी आज जिस मुकाम पर हैं उसे पाने के लिए इन्होंने काफी मेहनत की तब कहीं जाकर इन्होंने टीवी की मशूर आक्टरस का मुकाम हासल किया पर बावजूद इसके ये अपनी सफलता का क्रेडिट किसी और को देती हैं और किसी और को अपना inspiration मानती है इनकी वो inspiration है एक तगपूर जिने सब इटीवी की queen कहते हैं अब ये उन्हें ही अपना inspiration क्यों मानती हैं तो इसके पीछे की वज़ा ये है कि इन्हें एकता की सफलता से बहुत कुछ सीखने को मिला है कैसे उन्होंने अकेले ही टीवी की Queen का title हासल किया अपनी महनत से इस तरह उनसे और उनकी महनत से inspire होकर इन्होंने अपने passion को आगे आया उन्होंने इनकी talent को देखा और अपने serial कुंडली भागे में शरलिन का एहम करदार ओफर किया जिससे स्पीकार ने और डिभाने के बाद ये घर घर में एक जाना माना नाम बन गई है इस तरह से शरलिन का करदार डिभाने के बाद इनके शुरू हुए करियर ने तेज सफलता का सारा credit देती है क्योंकि इनका मानना है कि अगर एक ताना होती तो ये उनसे inspire ना होती ना ही आज इस मुकाम पर होती इसलिए ये अपनी सफलता के पीछे एक ताका बड़ा हाथ मानती है जिन्होंने इन्हें inspire किया और अपने hit show कुंडली भागे का हिस्सा बना कर इ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें